आपको, बट कुछ स्टॉक्स हैं जहां पर आपको थोड़ी गिरावट के भी संकेत आ रहे हैं, उनमें से भारत फोर्ज एक काउंटर ऐसा है। बट बाजार की बात करें, अब अनिल जी ने तो कह दिया 2025 में 25,000, 2025 से पहले 25,000 की तैयारी कर दे, और ये एक सेंटिमेंट है जो ICICI Direct की तरफ से भी आपको आते दिख रहा है। उनकी एक रिपोर्ट आई है जिसमें कुछ और बड़े टारगेट बाजार के लिए निकल कर आए हैं। आइए इस रिपोर्ट के बारे में जानते हैं और डिटेल्स लेते हैं आशीष के साथ। आशीष, बताइए क्या कह रही है ये रिपोर्ट?
अंशु, रिपोर्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग बढ़िया रिपोर्ट है, जहां पर कहा जा रहा है कि साल 2025 से पहले निफ्टी आपको टारगेट दिसंबर तक दिखा सकता है 25,200 के, और ये तेजी यहीं तक नहीं रुकेगी। अगर आप साल 2030 तक की बात करें तो 50,000 के पार भी आपको निफ्टी जाता हुआ नजर आ सकता है। और इसके पीछे काफी सारे तर्क जो है इन्होंने दिए। एक तो सबसे पहले अगर आप देखें तो जो इलेक्शन का साल होता है, इसमें इन्होंने देखा है कि किस प्रकार से मूवमेंट आता है बाजार में। यूएस में भी इलेक्शंस होने वाले तो उसका भी आकलन करके देखा है। तो एक 1999 से लेके अब तक अगर आप देखें तो जो इलेक्शन डे का लो, काउंटिंग डे का लो आपको देखने को मिलता है, वहां से बाजार में औसतन 20% की रैली साल भर के अंदर देखने को मिलती है। ये अभी तक का ट्रेंड बिल्कुल बरकरार है। सिमिलरली अगर आप देखें तो जिस साल यूएस में इलेक्शंस होने होते हैं उस समय यूएस के मार्केट्स में आती है 9% की तेजी, लेकिन भारतीय मार्केट्स में इस समय भी आपको आउट परफॉर्मेंस देखने को मिलता है और 20% की तेजी आपको देखने को मिल सकती है। सिर्फ एक 2008 एक ऐसा एक्सेप्शनल साल था जहां पर तेजी नहीं आई, लेकिन तो हर साल अगर आप देखें तो यहां पर तेजी आती है। इसके अलावा पिछले दो दशकों से अगर आप देखें तो चुनावी साल जो होता है इसका भी ट्रेंड उन्होंने देखा है कि सेकेंड हाफ यानी जून के बाद से अगर आप देखें तो मार्केट में औसतन 21% की तेजी आपको देखने को मिलती है। डेकेडल थियरी जिसके चलते 50,000 के टारगेट्स इनके निकल कर आए हैं, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो डेटा काफी सपोर्टिव नजर आ रहा है। एक तो अच्छी बात यह कि जो दशक चल रहा होता है, जैसे ये दशक चल रहा है 2024 साल जो चल रहा है, तो ये चौथा साल है दशक का, तो इसमें अगर आप देखें तो हर बार आपको तेजी देखने को मिली है और औसतन रिटर्न यहाँ पर आते हैं तकरीबन 15% के, यानी दशक का जो दूसरा साल होता है इसमें 15% की तेजी आती है, तीसरा साल होता है इसमें 18%, चौथा साल मैंने आपको बता दिया 15% और नौवां साल यहाँ पर 40% तक के गेन्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो ग्लोबल और लोकल दोनों डेटा काफी सपोर्टिव नजर आ रहे हैं। एक अच्छी बात यह भी है कि ये जो बेलगाम घोड़ा है इसमें और रफ्तार आपको देखने को मिलेगी। कारण ये कि बैंक निफ्टी टू निफ्टी का जो रेशियो है ये बॉटम हो चुका है और इसके चलते यहाँ पर आपको आउट परफॉर्मेंस देखने को मिलता है और आगे भी उम्मीद है कि यहाँ पर आपको निफ्टी से बेटर रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। और लगभग सभी दिग्गज ग्लोबल बाजारों के चार्ट भी इस रिपोर्ट में दिखाए गए हैं, जहां पर लग रहा है कि ट्रेंड बहुत स्ट्रांग है, बढ़िया तेजी आपको देखने को मिल सकती है। डॉलर इंडेक्स में टॉपिंग आउट के फॉर्मेशंस है और साथ में अगर आप देखें तो जो डोमेस्टिक फ्लोज है ये भी बहुत बढ़िया हो गए। इससे पहले ट्रेंड उन्होंने रिपोर्ट में बताया कि जब भी बाजार में वीकनेस आती थी तो रिटेल पैनिक करता था, म्यूचुअल फंड्स में आउटफ्लोज आ जाते थे, लेकिन अब जो ट्रेंड निकल कर आ रहा है हर डिप में एलोकेशन थोड़ा सा और बढ़ जाता है, फ्लोज में कोई भी बदलाव नहीं है, लगातार ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इन्हीं डोमेस्टिक फ्लोज के दम पर अगर आप देखें तो 2025 से पहले 25,200।
हम्म तो पच्चीस पच्चीस हजार आ गया सर, ये भी अग्री कर रहे हैं।
पच्चीस से पहले पच्चीस हजार। वेरी गुड, क्या बात है, अच्छी रिपोर्ट लेके आए आप एकदम।
बहुत बढ़िया।